हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे egg पराठे। ये पराठे देखने में जितने अच्छे हैं उससे कहीं ज़्यादा खाने में स्वादिष्ट हैं। आप इन्हें सुबह Breakfast में दही, चाय, सॉस किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। बच्चों के टिफ़िन के लिए भी ये एक बढ़िया ऑप्शन है। इस रेसिपी को बनाना बहुत ही आसान है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने लिए हैं 2 उबले हुए अंडे, 2 बारीक कटे हुए प्याज, 2 हरी मिर्च और बारीक कटा हुआ हरा धनिया। सबसे पहले हम नरम और मुलायम आटा गूंद लेंगे। इसके बाद हम करेंगे अंडों को ग्रेट। अंडों को ग्रेट करने के लिए मैंने बारीक ग्रेटर लिया है, आप चाहें तो मोटा भी ले सकते हैं। अगर अंडे बहुत ज़्यादा टूट रहे हों तो आप पहले इन्हें फ्रिज में रख दें, जिससे अंडे टाइट हो जाएंगे और अच्छे से ग्रेट होंगे। ये देखिए, अंडों को हमने ग्रेट कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे प्याज, हरा धनिया और हरी मिर्च। अब डालेंगे इसमें हम मसाले, आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर और 1/4 चम्मच अमचूर पाउडर। सभी को अच्छे से मिलाएंगे। नमक की मात्रा को हमें इसमें कम रखना है, क्योंकि अंडा ऑटोमेटिकली नमकीन होता है। आटे को हमने पहले ही गूंद के रखा था। ये देखिए, आटा हमारा बढ़िया सेट हो गया है। अब हम तोड़ेंगे एक लोई। लोई पर सूखा आटा लगाते हुए दबाएंगे और एक छोटी रोटी बेल लेंगे। और अब हम भरेंगे इसमें स्टफिंग और चारों तरफ से रोटी को फोल्ड करते हुए अच्छे से बंद कर देंगे। अब दोबारा से सूखा आटा लगाते हुए पराठे को बेल लेंगे। पराठे को हमें बिल्कुल हल्के हाथ से बेलना है, नहीं तो हमारा पराठा फट जाएगा।
तो देखिए, पराठे को मैंने अच्छे से बेल लिया है। Pratha हमारा बिल्कुल नहीं फटा है। अब इसे हम गरम तवे पर डालेंगे। गैस की फ्लेम को हमें मीडियम रखना है। एक साइड से सिकने के बाद पराठे को हम दूसरी तरफ पलट देंगे। अब इस पे लगाएंगे घी। घी लगाने के बाद दोबारा से फिर पलट देंगे और ऐसे ही दूसरी साइड भी घी लगा देंगे। दोबारा से फिर पलटेंगे और ऐसे ही पलटते हुए हल्का हल्का दबाएंगे और पराठे को करारा करेंगे, क्योंकि पराठे करारे और क्रिस्पी ही अच्छे लगते हैं। ये देखिए, पराठा हमारा अच्छे से सिक गया है। अब इसे हम प्लेट में उतार लेंगे। ये देखिए, पराठे हमारे कितने बढ़िया और क्रिस्पी बने हैं। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें।